जिन्दिगी में यदि परिशानी आएं तो एक बात हमीशा याद रखना निकरता वही है जो पहले बिखर चुखा होता है दुल दुखाने पर भी जो इंसान आपसे शिकायत ना करें उस इंसान से ज्यादा आपको कोई महबबत नहीं कर सकता कई इंसान दोहरे चरितर में नहीं रह पाते इसलिए जिन्दिगी में अकेले रह जाते किसी का थोड़े दिन का टाइम पास किसी की जिन्दिगी भर की मुस्कान चीन लेते क्या आपकी मुस्कान चीनिये किसी नहीं अपने लिए नहीं तो उनके लिए काम्याब बनो जो आपको नाकाम्याब देखना चाहते हो जब तक तुम दरते रहोगे तुमारी जंदिगी के फैसले कोई और लेता रहेगा हमीशा तैयारी के साथ रहना चाहिए मौसम और इंसान कब बदल जाए इसका कोई भरोसा नहीं कभी मत बदलना अपने आपको औरों के हिसाब से खुदा ने आपको भी दिया है एक लिवास आपके हिसाब से एक बार सभी उमीदों का तोटना भी जरूरी है पता तो चले ये दुनिया कायम किस पर है जन्दिकी का एक उसूल याद रखना पहचान सब से रखना लेकिन भरोसा सिर्फ खुद पर करना रिश्टो की कदर भी धन की तरक करना चाहिए दोनों को खोना असान है लेकिन कमाना बहुत ही मुश्किल है स्वाद जन्दिकी का लो किसी के भरुसे का ने, क्या आपके भरुसे का भी किसी ने स्वाद लिया है हाड वर्क करो दोस्तो हाड वर्क, सफलता का शोर तो आपकी लेंबर्ग नहीं मचाएगी वादा करो उनसे, एक दिन अपॉइंटमेंट लेकर मिलना पड़ेगा तुमसे जब खुद को छोट लगती है, दूसरों के जख्म तभी दिखाई देते हैं ना वो सपना देखो जो तूट जाए, ना वो हाथ थामो जो छूट जाए मताने तो किसी को इतना करीव कि उसके जाने से इंसान खुदा से रूट जाए हर किसी को उतनी ही जगदो दिल में जितनी वो तुम्हें देता है या तो खुद रोगे या वो तुम्हें रोलाएगा सच्चे रिष्टों की खुबसूर्ती एक दूसरे की गल्तियों को बरदास करने में है वरना बिनकमी वाला इंसान ढूडने जाओगे तो अकेले रह जाओगे खुदा से लामत रखें उनको जो हमसे नफरत करते हैं प्यार ना सही नफरत ही सही कुस्तो है जो वो सिर्फ हमसे करते है पीठ पीछे कोई क्या बोलता है इससे फर्क नहीं पड़ता सामने किसी का मूँ नहीं खुलता यही काफी है नदी में गिरने से कभी किस इंसान की मौत नहीं होती मौत तो तब होती है जब उसे तैरना नहीं आता उसी प्रिकार परिस्थितियां कभी भी मनुशी के लिए समस्याय नहीं होती है समस्याइं तो तब होती है जब उसे परसितियों से निपटना नहीं आता पुछ बनना है तो शौट से बनो पर एक ख्याल रखना कभी भी भी भीड का इस समत बनना हाँ भीड जिसके लिए जुटे वो किसा जरूर बनना दुनिया विरोध करे तो डरो मत क्योंकि जिस पेड पर फल लगते हैं दुनिया उसे ही पत्थर मारती है आज का वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएगा क्योंकि मैं आप सभी रोगों के लिए कुछ बहुत ही दमागेदार लेकर आने वालों